नमस्ते दोस्तों, तो आज हम कोई रेसिपी तो नहीं देखेंगे, आज हम देखेंगे क्रिएटिविटी। जी हाँ, जहाँ पे चाह हो वहाँ पे राह आती है, है ना। डेकोरेशन करने के लिए मुझे कुछ ना कुछ तो बनाना था, क्योंकि घर में हल्दी कुमकुम का कार्यक्रम था, तो इसके लिए मुझे कुछ अच्छा सा क्रिएटिव बनाना था। तो मेरे ख्याल में आया कि चलो बिस्किट से ही कुछ बनाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाढ़ी वाली चाशनी हमें बनाकर तैयार कर लेनी है, एकदम ही गाढ़ी वाली, जैसे चिक्की के लिए बनाते हैं ना वैसे। और यहाँ पे बिस्किट को हमने ऐसे दो दो जोड़ दिए हैं, यानी कि ये दो बिस्किट एक जैसे कर लेने हैं, जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है। और उनको ऐसे पहले सेट कर लीजिएगा, यानी कि हमें थोड़ा सा आइडिया आ जाए कि कैसी हमारी ट्रेन बनेगी। यहाँ पे हम बनाएंगे ट्रेन, रेलगाड़ी बना रहे हैं। तो इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं इंजन तो बनाना होगा। तो यहाँ तो यहाँ पे मैंने मैरीगोल्ड के गोल वाले बिस्किट लिए हैं। कोई भी बिस्किट ले सकते हैं जिसका शेप ऐसा गोल होना चाहिए। इनको भी हमने शुगर सिरप से चिपका दिया है और इसके ऊपर हम लगा के देखेंगे तो देख सकते हैं ये थोड़ा सा इंजन ऊपर जा रहा है और हमारी ट्रेन नीचे है। तो हम क्या करेंगे, पहले इन सबको ऐसे चिपका लेंगे। शुगर सिरप से चिपकाने से एक फ़ायदा ये भी है कि इसे हम खा भी सकते हैं। आप इसे फेविकॉल से या फेविगम से चिपकाएंगे तो ये वेस्ट जाएगा, लेकिन शुगर सिरप से चिपकाएंगे तो हम इसे बाद में खा भी सकते हैं। बच्चे तो बहुत ही प्यार से खाते हैं क्योंकि उनको ऐसी क्रिएटिविटी बहुत ही बढ़िया लगती है। तो इंजन बनाने के लिए देख सकते हैं हम इसके थोड़े से आँख वगैरह बनाएंगे, जैसे यहाँ पे मैंने जेम्स का यूज़ किया है। ये जो काजू वाले बिस्किट आते हैं ना, काजू के सेफ के, तो उससे हम इसका मुंह बनाएंगे। थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगता है। आप अपने हिसाब से कोई भी क्रिएटिविटी यहाँ पे दिखा सकते हैं। मैंने इसका नाक भी बना लिया है थोड़ा सा चेरी से, और यहाँ पे हमारा इंजन बनकर तैयार हो गया है, जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, है ना। तो इसको सेट होने के लिए थोड़ा सा वक्त लगता है, तो इसको सेट होने दीजिएगा। चाशनी ठंडी होने के बाद वो एकदम ही क्रिस्टलाइज हो जाती है, तो इसे फिर से गर्म कर लेना है। और ट्रेन को मैंने नीचे से बिस्किट से ही बेस कर दिया था ताकि ये थोड़ा सा ऊपर आ जाए और हमारा इंजन थोड़ा सा शेप में दिखे। तो शुगर सिरप से हम इसको और थोड़ा सा सिक्योर करेंगे, देख सकते हैं इस तरह से। तो चलिए ट्रेन के डब्बे तो हमें भरने होंगे ना, क्योंकि ट्रेन खाली तो नहीं जाएगी। तो इसके हम जेम्स, बिस्किट, चॉकलेट्स कोई भी इसमें डाल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे बनकर तैयार है हमारी बिस्किट वाली ट्रेन, जो दिखने में बहुत ही शानदार लग रही है। तो आप अपने पसंद से इससे बिस्किट से और बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। मैंने भी बहुत सारी बनाई है। प्रोसेस यही रहेगा। चीनी को हमें चाशनी में गाढ़ी चाशनी बनानी होती है चीनी से। और यहाँ पे ऐसे जैसे हमें आइडिया आता है उस तरह से चिपका दीजिए। थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख दीजिएगा और ये अपने आप ही सेट हो जाती है। तो इसी तरह से मैंने और यहाँ पे एक घर बना दिया है। चेयर और सोफ़ा जैसे हम इसे कहते हैं, गार्डन का इसको लुक दिया है। तुलसी वृंदावन भी बनाया है। जैसे आपको जैसे आइडिया आ जाए, आपकी क्रिएटिविटी से आप इससे ढेर सारी चीज़ें बना सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे कितना बढ़िया लग रहा है। सेम प्रोसेस रहेगा, चाशनी को गाढ़ा बनाइए और उस और उससे बिस्किट से कोई भी चीज़ आप बना सकते हैं। जैसे मैंने आपको वीडियो में दिखाया है, देख सकते हैं। इस तरह से आप कोई भी घर में प्रोग्राम हो तो उसके बनाइएगा और बहुत ही बच्चे तो खुश हो जाएंगे। जैसे जैसे बच्चों का बर्थडे हुआ या फिर बोरवन यानी कि हल्दी कुमकुम का प्रोग्राम चल रहा है तो उसमें भी आप इसको बना सकते हैं एज अ डेकोरेशन, तो बहुत ही बढ़िया लगेंगे। तो कैसी लगी आज की आपको एक क्रिएटिविटी, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।